आ, लेकिन चलिए एक और स्टॉक पर फोकस करते हैं और आज OLA Electric का शेयर भी रफ्तार में है। लिस्टिंग के बाद से शेयर में 70 परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आ चुकी है। तेज़ी की वजह क्या है बताने के लिए हमारे साथ अभिषेक सत्यव्रतम जुड़ चुके हैं। अभिषेक बताइए।
जी पूजा, लिस्टिंग के बाद से हम देख रहे हैं कि लिस्टिंग सुस्त हुई थी और उसके बाद से OLA Electric लगातार सरप्राइज कर रहा है और अब तो भाव इसका निकल गया है एक सौ तीस रुपए के ऊपर और मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप पहुंच गया है पचपन हजार करोड़ रुपए के ऊपर। आ, उसके ट्रिगर ये बन रहे हैं कि नतीजे कंपनी के आए थे। आज हमने देखा था कि बत्तीस परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी हुई है और आ, नतीजों के साथ साथ कंपनी ने अपनी रोडस्टर बाइक भी लॉन्च करने का फैसला किया है। तीन वेरिएंट में बाइक उतारी है। आ, ये ईवी मोटरसाइकिल होगी और उसके चलते देखने की शेयर में जोश है। लेकिन जोश की बड़ी वजह यह है कि ब्रोकरेज हाउसेस भी इसको लेकर काफी ज्यादा अपबीट हो गए हैं, कमेंट्री काफी उनकी पॉजिटिव हो गई है। एचएसबीसी की रिपोर्ट आई है। एचएसबीसी ने खरीदारी किराए के साथ शेयर के लिए एक सौ चालीस रुपए का लक्ष्य दिया है। एक सौ चालीस रुपए का लक्ष्य यानी कि बुधवार की क्लोजिंग से करीब छब्बीस परसेंट का अपसाइड। हालांकि अब ये लक्ष्य ज्यादा देर, ज्यादा दूर नहीं रह गया क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि एक सौ तीस रुपए के ऊपर जाकर ये शेयर कारोबार कर रहा है। दरअसल एचएसबीसी का मामला है कि कंपनी के लिए रेगुलेटरी सपोर्ट है और ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है क्योंकि देश में टू इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर हम देख रहे हैं कि माहौल काफ़ी बेहतर नजर आ रहा है। यही नहीं, आगे कंपनी की ओर से खर्च घटने की उम्मीद है और बैटरी वेंचर में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो एचएसबीसी को ठीक लग रहा है। एचएसबीसी का मानना है कि दो हज़ार अट्ठाईस तक मैन्युफैक्चरिंग खर्च में तेज गिरावट होगी OLA Electric के। हालांकि एचएसबीसी ने कुछ कंसर्न्स भी यहां पर फ्लैग किए हैं। उनका यह कहना है कि भारत के बाजार में इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो पैठ है अभी भी उतनी तेज नहीं है, थोड़ी सी सुस्त है, थोड़ी सी धीमी देखने को मिल रही है। यही एक और चीज़ ये है कि जो रेगुलेटरी सपोर्ट अभी तक ओला को मिलता रहा है ये कब तक जारी रहेगा, इसको लेकर थोड़ी सी अनिश्चितताएं जरूर है। और यही नहीं, अब कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा भारत के बाजार में ईवी को लेकर और मार्केट काफ़ी ज़्यादा फ्रैगमेंटेड है। तो देखते हैं कि ओला के, के लिए यहाँ से कितनी और ज़्यादा यहाँ से मोमेंटम बिल्ड होता है। लेकिन घाटा जो है पहली तिमाही में बढ़कर वो तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए पर पहुंचा है। हालांकि कंपनी अभी एक्सपेंशन मोड में है, खर्च कर रही है, तो ये घाटा होना लाजमी भी है। लेकिन अगर हम ओला के निवेशकों की बात करें तो पॉजिटिव क्या है वो आपको बता देते हैं। छिहत्तर रुपए का आईपीओ भाव था, वहां से अगर आप शेयर को देखेंगे तो करीब करीब पचहत्तर परसेंट के आसपास का उछाल ऑलरेडी शेयर के भाव में आ चुका है। पहली तिमाही में आय बढ़कर आय बत्तीस परसेंट बढ़ी है और ये पहुंच गई है साढ़े सोलह सौ करोड़ रुपए के आसपास। यही नहीं, जून तिमाही में जो ईवी टू व्हीलर का जो मार्केट रहा है भारत में, उसमें ओला का जो हिस्सा है वो है उनचास परसेंट का, मतलब कि आधे से ज्यादा जो गाड़ियां हैं वो ओला बेच रही है टू व्हीलर के स्पेस में। और इसको थोड़ा और टैप करने के लिए, इस मार्केट पर और अपना दबदबा कायम करने के लिए अब ईवी के मोटरसाइकिल सेगमेंट में भी ओला ने अपनी तीन बाइक उतार दी है। रोडस्टर सीरीज को कंपनी ने बाजार में उतारा है और जिसकी कीमत है पचहत्तर हजार रुपए से शुरू हो रही है और इसकी कीमत जाएगी ढाई लाख रुपए तक। तो ये कुछ ट्रिगर है जिसके चलते ओला लिस्टिंग के बाद हम देख रहे हैं कि तेज रफ्तार दिखा रहा है।
बिल्कुल, काफ़ी पॉपुलर ये आईपीओ था और इसकी लिस्टिंग का वेट भी किया जा रहा था, लेकिन लिस्टिंग काफ़ी सुस्त हुई थी। लेकिन उसके बाद से जो तेज़ी हम देख रहे हैं स्टॉक में, और जब एक्सपर्ट से हमारी बात भी क्या हो रही थी तो वो भी कह रहे थे कि अभी एक दो क्वार्टर वो देखेंगे, रिजल्ट्स एनालिसिस करेंगे, उसके बाद ही यहाँ पर कोई व्यू बनाएंगे, क्योंकि कंपटीशन भी काफ़ी ज़्यादा है कंपनी के लिए। लेकिन दमदार नतीजे और बाकी सारे फैक्टर्स भी अभी अभिषेक आपके लिए हाईलाइट कर रहे थे। 19% ऊपर नतीजों के बाद ये स्टॉक ऊपर आ चुका है। रुचित, वैसे तो ज़्यादा चार्ट्स अवेलेबल नहीं होंगे आपके पास, रिसेंट लिस्टिंग ही है, लेकिन आपके सर्कल में आप बात भी कर रहे होंगे अपने क्लाइंट्स के साथ OLA Electric के आईपीओ को लेकर। ये जो तेज़ी बनी है, क्या व्यू बन रहा है आपका?
जैसे आपने बताया कि काफी लिमिटेड हिस्टोरिकल डेटा है, अभी नई लिस्टिंग है तो यूजुअली चार्ट्स पे एनालिसिस नहीं होता है। बट लेकिन यस, अगर नो किनो जो इन्वेस्टर्स ने सब्सक्राइब किया है और अगर उनको अलॉटमेंट हुआ है तो डेफिनेटली अच्छे प्रॉफिट्स है। सो, मेरे हिसाब से एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेथड रखना चाहिए कि जहाँ पे प्रॉफिट्स में स्टॉप लॉस लगाए और इनकेस कोई आगे मेजर बड़ा डिप जैसा फिलहाल तो साइंस नहीं है, बट अगर वो स्टॉप लॉसेस हिट हो तो फिर प्रॉफिट बुकिंग कर ले। So trailing stop loss method अगर लिस्टिंग गेन्स के पर्सपेक्टिव से या शॉर्ट टर्म के गेन्स के पर्सपेक्टिव से किसी ने लिया है तो वो सबसे बेटर मेथड रहेगा ये ट्रेंड को राइड करने के लिए।
स्टॉप लॉसेस रिवाइज करते रहिए, ये है सलाह आपके लिए। अगर आपको गेन हो रहा है तो अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते करते जाइए। जो थोड़े बहुत भी यहाँ पर चार्ट्स अवेलेबल हैं उसमें हमने आपको राय देने की कोशिश की। तो बेहतर रणनीति इस तरह के स्टॉक्स में यही होगी कि स्टॉप लॉस को अपने ट्रेल करते रहिए।